वेलकम तो माई यूटूब चैनल माई स्मार्ट एडिटिंग अजी दोस्तो अगर आप फोटोग्रोफी को लेके सीरियस हो तो प्लीज ये वीडियो पूरी देखना वीडियो को बिल्कुल भी स्कीम मत करना वाद में आप कमेंट करोगी है में ये पार समझ में नहीं है दोस् दोस्तो बैक्राउं लेनी ये बाद में थूड़ा नीचे से इसी करोग महाना है और भी दोस्तों हमारे फोटो लेनी है अट्पो प taking फोटो लेने के बाद में दोस्तों जो हमें बैग्राउंड एरेज करना हो दोस्तों जिस चीज़ पर हम बैठ्थे हैं वह बैग्राउंड में रेज नहीं करना हमें दोस्तों Erraze करते हैं यहाँ पर पार शाइता किने था सब्सकार मोदों सब्सक्राइब करने में दो सब्सक्राइब जा के धस्ते खहード सुद्वाड राधप राखना है क्ली करना है और यहां से थाटाय। इसको कलना है रेज देख सकते हैं बैक्राउंड बिल्कुल बिल्कुल रियल लग रहा है थोड़े थोड़ी कमें तो इसको कर देते हैं कि यह जो हमारा हाथ जो है थोड़ा ही रेज हो गया तो इसे रिस्टोर करके इसे हाड्नेस को थोड़ा बटागी और इसको यह आपर करते हैं देख सकते हैं दोक्तों हमारा बैग्राउंड गिल्कुल वियर लग रहा है इसको एड़ेश्ट करने के लिए दोक्तों हमें जाना है । में टूल में जाने के बाद अब इडयेश्ट में गय पोने में आनखे मैं कि में सकते को तो स्कूरु कि उपली छाया में दे लाइक लाए रूम собствен difference सेडों को बनाएबराना है और ये हम करने के फार में बनारे मिक्स में जाना एक ग्रीं को थोड़ा कम करना है सेचुरेशन को बढ़ाना है यह लोग को कम करना सेचुरेशन को बढ़ाना है इसको कम करना है दोसको अभी फेस अमारी स्कीन को करेंगे तो को कम करना है सेचुरेशन को कम करना है और इसको बढ़ाना है अब यह थोड़ा ब्ल्यू ब्ल्यू पिछे तो इसको भी कर देते हैं सेचुरेशन को बढ़ाना है अभी चलते हैं थोड़ा इसमें विकनेट डालते हैं नोईस रेडियूशन को थोड़ा बढ़ाना है तो दोस्तों मारी फोटो तयार है देखो दोस्तों बिल्कुल भी बताने लग रहा कि बैग्राउंड चेंज है नहीं है दोस्तों वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें हमारे जैनल को सब्सक्राइब करें